जय श्री राम ट्रेडर भाइयों, एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज के दिन Market में किस तरह से काम किया गया, आइए मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। तो सिंपल है, मैं अपने Laptop का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूं, उसके बाद से मैं आपको समझाता हूं। देखिए, यदि आपको भी प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो आपको कुछ बातें होती हैं, आपको उसको ध्यान में रखते हुए कार्य करना है तो आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन सी वे बात हैं। तो इसमें आपको चार पॉइंट को ध्यान में रखते हुए कार्य करना है। अगर कोई भी व्यक्ति इन चारों पॉइंट को ध्यान में रखते हुए कार्य करता है तो वह प्रॉफिटेबल ट्रेडर ज़रूर बन पाएगा। तो सबसे पहला जो है वह है रूल। आपका, आपको क्या करना है, एक रूल बनाना है। आपने जो रूल बनाए हैं, जैसे कि हो सकता है कि पर डे आपको एक ट्रेड लेना है, दो ट्रेड लेना है, तीन ट्रेड लेना है, चार ट्रेड लेना है या फिर पांच ट्रेड लेना है। यानी कि आपने जो रूल सेट किए हैं आपको हमेशा उस रूल को फॉलो करना है, रूल को ब्रेक नहीं करना है। अगर आप ऐसे काम करेंगे तो आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाएंगे। पहला तो रूल हो गया। और दूसरा जो पॉइंट है वह है डिसिप्लिन। आपको ये पहला जो रूल बनाए हैं इसको कभी भी ब्रेक नहीं करना है। डिसिप्लिन को आपको कभी भी तोड़ना नहीं है। जो डिसिप्लिन आप सेट किए हैं आपको उसको तोड़ना नहीं है। डिसिप्लिन यह है कि आपको अपना पहला जो रूल है उसको ब्रेक नहीं करना है। जब आप इसको ब्रेक नहीं करेंगे तो आप ओवर ट्रेडिंग से काफ़ी ट्रेडर परेशान रहते हैं कि ओवर ट्रेडिंग उनसे कंट्रोल हो ही नहीं पाता है। तो जब ये ट्रेड को वे कितना लेंगे उसको डिसिप्लिन से फॉलो करेंगे तो ओवर ट्रेडिंग का जो प्रॉब्लम होगा वह ख़त्म हो जाएगा। और तीसरा जो पॉइंट है वह है आर आर रेशियो, यानी रिस्क रिवार्ड रेशियो। इसको भी आपको ध्यान में रखते हुए कार्य करना है। और चौथा पॉइंट है, मैं प्रत्येक वीडियो में यही बताता हूँ कि एक दिन की मजदूरी, अगर आप जो ट्रेड लिए हैं उसमें एंट्री किए हैं, अगर आपको बेनिफिट जो है इतना से अधिक दिख रहा है तो सिंपल नहीं आपको ट्रेड से बाहर हो जाना है। एक दिन की मजदूरी इतना काफ़ी है। तो इसको ध्यान में रखते हुए आपको काम करना है। इसके बाद से आपको सिंपल नहीं करना क्या है, सेगमेंट जो होता है फ्यूचर एंड ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट का, उसको डीएक्टिवेट कर देना है। जैसे ही आप डीएक्टिवेट कर देंगे तो आज के दिन जो आप मजदूरी निकाल पाए हैं आप Market को दोबारा नहीं दे देंगे उसको, आप बेनिफिट में ही रहेंगे। तो इस तरह से यदि आप काम करते हैं तो आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाएंगे। तो चलिए वीडियो के मेन टॉपिक पे आते हैं और आज के दिन किस तरह से काम किया गया चलिए मैं उसे बताता हूँ। तो सिंपल नहीं, यदि मैं चार्ट पर आपको यहाँ पर समझाने का प्रयास करूँ तो आज के दिन Market में फ्लैट ओपनिंग मिला था। क्या ओपनिंग मिला था? फ्लैट ओपनिंग मिला था।
गैप अप ओपनिंग मिला था, जैसे कि यहाँ पे 10 बजे है ओपनिंग ऊपर गैप अप ओपनिंग मिला था, तो उतना अधिक गैप अप नहीं था, तो इसलिए मैं फ्लैट ओपनिंग मानूंगा, इसे फ्लैट ओपनिंग ही समझेंगे। तो देखिए चार्ट यदि आप बैंक निफ्टी का यहाँ पर मैं आपको प्रीवियस डे का चार्ट को एनालाइज किया हूँ, दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऑफ साइड में यहाँ पर रेजिस्टेंस अवेलेबल है और यहाँ पर नीचे में यदि मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पर जो एफ आई बी होता है 0.6 यहाँ तक है, यानी कि Market में अभी और फॉल देखने के लिए मिल सकता है। अगर Market जो है एनालाइज के अनुसार से यहाँ तक तो फॉल Market कर सकता है, इसके बाद से कुछ ऑफ साइड का मोमेंटम दे सकता है। तो देखिए यहाँ से भी दे सकता है और Market जो चाहे तो यहाँ से भी दे सकता है, तो कुछ कह नहीं सकते हैं, बस आपको अपने एनालाइज पे रिस्क रिवार्ड को ध्यान में रखते हुए काम करना होता है। तो इस तरह से निफ्टी फिफ्टी में यदि आप देखेंगे तो निफ्टी फिफ्टी में भी कुछ इस तरह का ही सिचुएशन इसमें भी क्रिएट हुआ था। तो फाइनली जो है आज ट्रेड जो किया गया है, दो ट्रेड किया गया है, वह ट्रेड जो किया गया है सेंसेक्स में किया गया है, क्योंकि आज सेंसेक्स का एक्सपायरी भी एक्सपायरी भी है, तो सेंसेक्स में ट्रेड किया गया। चलिए सेंसेक्स के चार्ट पर मैं आपको समझा रहा हूँ। तो सिंपल यहाँ पर मैं ग्रो का चार्ट यूज कर रहा हूँ सेंसेक्स को एनालाइज करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो है ट्रेड दो बनाया गया है। एक ट्रेड जो है इसमें पुट साइड में लिया गया था। यहाँ पे ये जो कैंडल देख रहे हैं, ये जो कैंडल देख रहे हैं, इस कैंडल में पुट साइड में एंट्री बनाया गया था। उसके बाद से इसके इस कैंडल के बाद से एक कॉल साइड में भी एंट्री बनाया गया था। कॉल साइड में एंट्री टाइमिंग देखेंगे तो मन एक पुट साइड का इसमें बेनिफिट को कैप्चर किया गया और एक पुट साइड में इसमें कैप्चर किया गया, मजदूरी मिल गया, उसके बाद से आउट कर दिया गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना मोमेंटम भी मिला है, अभी भी अप साइड में ही है, यानी कि नीचे आया ही नहीं है। तो ट्रेड में रहते तो अच्छा खासा बेनिफिट देखने के लिए मिल जाता, लेकिन आपको ग्रीडी नहीं बनना है। जो आपने रूल सेट किए हैं आपको उस रूल को ब्रेक नहीं करना है, उसके अनुसार ही काम करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सेंसेक्स का लग रहा है कि रेजिस्टेंस ये टूटने वाला ही है, तो और मोमेंट देखने के लिए मिल सकता है। तो फाइनली जो है मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि पोजीशन में कितना बेनिफिट बन पाया है। तो सिंपल ही पोजीशन वाले ऑप्शन पे आता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कॉल है, पुट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना बेनिफिट जो है मैं बना पाया हूँ, इतना है। ऑर्डर बुक में यदि आप देखेंगे तो दो ऑर्डर है, बाई का दो ऑर्डर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं नौ उन्नीस में एक बाई किया गया था, उसको सेल कर दिया गया। सत्रह पे बाई है, छत्तीस पे सेल है, तो यानी बीस पे बाई मानेंगे और छत्तीस पे सेल है, तो मोटा मोटी इसको हम पंद्रह से अठारह पॉइंट जो भी है इसको मान लेंगे। उसके बाद एक यहाँ पर है, इसमें भी बावन है और यहाँ पे साठ है, तो दस पॉइंट इसमें है, तो वही पच्चीस पॉइंट के आई थिंक जो है प्रॉफिट को बुक किया गया है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।